दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको कुछ इस तरह का लोगो बनाना सिखाएंगे। इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको पिक्सेल लैब डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। तो ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों हम एक कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए आज हम आपको ब्लू में बताते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपको ये स्क्वायर वाला फॉर्म देख रहे हैं, यहाँ पे जाना है और बैकग्राउंड को कलर कुछ इस तरह का बना लेना है। ये कैसे बनेगा ये मैं बता देता हूँ। यहाँ पे प्लस में जाना है, आपको ब्लू कलर सेलेक्ट करना है और देख रहे हैं इस तरह से आपको एडजस्ट कर लेना है। ठीक है, अब हम ओके कर देते हैं। ठीक है, अब हम आते हैं शेप वाले पार्ट में। अब यहाँ से एक राउंड शेप लेना है आपको, जस्ट ये वाला। ओके, इसका साइज हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे। ये टेक्स्ट को हम डिलीट कर देते हैं, ओके करते हैं। टेक्स्ट यहाँ से आपको डिलीट हो जाएगा। इसके साइज को थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए, अच्छा लगेगा। ठीक है दोस्तों, अब ये हम ले लिए। अब इस पर क्लिक करेंगे और फिर शेप में जाना है आपको और यहाँ से आपको इसका कलर जो है चेंज कर देना है। कलर में जाएंगे, ओके करेंगे और कलर जो है हमको ये ले लेना है। ये कलर आपको यहाँ से प्लस करेंगे और यहाँ से आप चूज करके बना सकते हैं। ठीक है, अब ओके कर देना है। अब आपको आना है शेडो में। ये देख रहे हैं शेडो, शेडो को इनेबल करिए और शेडो का कलर कौन सा होगा, आप पहले ब्लैक सेलेक्ट कर लेना है आपको और ब्लैक का कुछ इस तरह से सेट कर लेना है आपको। ठीक है, शार्पनेस वगैरह देखिए, ये जो है इसका हार्डनेस फुल कर दीजिए, ये भी ब्लैक का फुल कर देंगे और इसको जो है लगभग आपको एक सौ नब्बे के आसपास ले आना है। ठीक है, अब इसके ब्लर रेशियो को फुल कर दीजिए। ऑफसेट जो राइट है उसको पचास कर देना है आपको, अराउंड पचास। ओके दोस्तों, ये हो चुका है। अब इसको ओके कर देना है आपको। इतना काम आपका ये ख़त्म हो गया। अब एक इसका कॉपी बना लीजिए। कॉपी बनाएंगे, कॉपी को क्या करेंगे हम, ये रिलेटिव पोजीशन है वहाँ से हम सेंटर में ले आएंगे। ठीक है, शायद हमारा नीचे वाला भी सेंटर में नहीं था, इसको भी कर लेते हैं। ठीक है, ये आ गया। अब इस पर क्लिक करिए, ये भी आपको सेंटर में ला देना है, जिससे दोनों शेप जो है दोस्तों इक्वल लगे, नीचे वाला आपको दिखे नहीं। अब क्या करना है आपको, अब नीचे जाना है, फिर से आपको शेडो में जाना है और शेडो आपको वही लेना है, इक्वल कर देना है, ओके जाना है। यहाँ से आप वाइट कर दीजिए बिल्कुल, ओके। ठीक है, मैंने क्या किया, उसी ब्लैक कलर पे चूज किया था और इसको एडिट करना है तो प्लस में करना है, यहाँ पे प्लस में करेंगे और इसको वाइट कर देंगे, बाकी ऐसे ही रहने देंगे। ओके, अब इसके ऑफसेट को माइनस पचास कर दीजिए, यहाँ पे ले जाइए आप, ठीक है, जस्ट यहाँ पे माइनस कर देते हैं पचास, ठीक है, हो गया। ओके कर देना है इसको। अब आ जाना है आपको इनर शेडो में, इसको ओके करना है। ये वाला जो ब्लैक था इसको सेलेक्ट करिए और इसमें थोड़ा सा इसका जो हार्डनेस है बढ़ा देना है आपको, लगभग एक सौ नब्बे। और इसके ऑफसेट ब्लर को भी बढ़ा दीजिए, फुल कर दीजिए। ऑफसेट जो है राइट साइड करिए, लगभग चालीस पे रहने दीजिए, ठीक है। यहाँ से हम इसको लॉक कर लेते हैं तो ठीक रहेगा, हिलेगा नहीं। अब ये दोस्तों ये हो, हो, हो चुका है। अब हम एक शेप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। ड्रॉ देख रहे हैं यहाँ पे। अब ड्रॉ में आपको कलर कौन सा लेना है, कलर आप वाइट पिक करिए। पेन साइज जो आपको है लगभग ट्वेल्व थर्टीन कर लेना है। स्मूथ को हंड्रेड परसेंट कर लेना है। Fill inside okay, neon effect okay कर देना है, ठीक है। अब आपको कुछ इस टाइप का शेप ले लेना है। देखिए मैं जैसा कर रहा हूँ सेम ऐसे ही करना है। हो गया। अब ओके करते हैं। अब इसके साइज को हम यहाँ पे लाके छोटा करेंगे और पतला भी कर देंगे, ठीक है, और छोटा थोड़ा करिए। अब इसको एक और कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से ले आते हैं उसको और यहाँ पे डालते हैं उसको। यहाँ कहाँ पे देना है, शेडो के आसपास आपको लगभग कुछ इस टाइप से। यहाँ से भी आप कर सकते हैं इसको पोजीशन थोड़ा सा यहाँ से, ठीक है, इसको भी कर सकते हैं यहाँ से पोजीशन डाउन, इसके साइज को और थोड़ा छोटा करिए। हो गया। अब दोस्तों हमको एक और ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ का कलर भी हमारा फिर से वाइट आप सेलेक्ट करिए। अब पेन साइज को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, ten twelve thirteen. Smoothness, hardness, fill inside, neon effect, okay. अब हमको कुछ इस टाइप का लेना है, चांद जैसे, ठीक है, ओके कर देंगे। अब इसको हम करेंगे थोड़ा सा ये शॉर्ट कॉर्नर पे ले जाएंगे और इसको थोड़ा सा और पतला करेंगे या छोटा करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको ले लेना है, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से हमारा जो है शेप बन चुका है। हमें लग रहा है हार्डनेस जो है इसका वाइटनेस यहाँ पे कुछ ज़्यादा लग रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, ऊपर वाले शेप को ओके करेंगे। अब इसका जो है शैडो जो है इनर शैडो, ये शैडो का ये ये हमें लग रहा है वाइट कुछ ज़्यादा है, इसको वाइटनेस को हम थोड़ा सा और कम कर लेंगे और अराउंड वन फिफ्टी ले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब अच्छा लग रहा है। अब जो है हमको एक फॉन्ट लेना है, फॉन्ट टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ पे ले आइए। अब इसको एडिट में जाएंगे, आपका जो भी नाम है वो ले सकते हैं, हम ले लेते हैं राज, ठीक है, ओके करते हैं। सॉरी, इसको जो है हमको थोड़ा सा एडजस्ट करना है, ये मैंने लॉक करना भूल गया था, आप यहाँ से लॉक कर सकते हैं। ओके, इसको यहाँ से लॉक कर दीजिए। अब जो है आपका फॉन्ट थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। फॉन्ट का स्टाइल जो है दोस्तों आप चेंज कर लीजिए यहाँ से। ये फॉन्ट मैं आपको दे दूंगा, इसका कॉर्म नॉर्मल है नाम। अब यहाँ से ले लेंगे और इसके जो है दोस्तों पर्सपेक्टिव को थोड़ा सा हम बढ़ा देंगे, कुछ इस टाइप से कर दीजिएगा आप, ठीक है, ओके कर देते हैं। अब इसके कलर को जो है हम थोड़ा सा चेंज कर देंगे, तब अच्छा लगेगा। इसको कलर जो है हम ब्लैक ले लेते हैं, हार्ड ब्लैक। अब दोस्तों देखिए ये कैसा लग रहा है, ये बिल्कुल थ्री डी जैसे लग रहा है और अच्छा लुक लग रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी कलर में बना सकते हैं अपने शेप को। जो कलर मैंने लिया था वहाँ से ब्लू आपको ले लेना है, वहाँ से रेड, वाइट कुछ भी ले सकते हैं और इस तरह से आप शेप बना सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट्स ज़रूर करिए। हम ऐसे ही वीडियो लेके मिलते रहेंगे अगले वीडियो में। और एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, इसको सेव करने के लिए आपको यहाँ सिंपली से क्लिक करना है, सेव एज इमेज पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अल्ट्रा एच डी कर लेना है और यहाँ से ऊपर में सेव टू गैलरी में चले जाना है।